जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RADIANT Army Academy के यूट्यूब चैनल पर। मैं अभिनव आपका दिल से अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग जीडी मॉडल सेट उनहत्तर को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें पचास क्वेश्चन हमारे हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल हमारा है, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब शुरू किया था? तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन 1920 में शुरू किया था, जो पाँच फरवरी पाँच फरवरी 1922 को चौरी चौरा हत्याकांड के कारण उसको वापस लिया गया। तो असहयोग आंदोलन 1920 ईस्वी में शुरू किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक आबादी वाला देश कौन सा है? तो विश्व में सबसे अधिक आबादी वाला देश चीन है और दूसरे नंबर पे भारत आता है आबादी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक खेल कितने साल बाद होता है? तो जो ओलंपिक खेल होता है चार साल के बाद होता है। 2020 में, अ, 2020 में ओलंपिक टोक्यो में हुआ था और 2024 का जो ओलंपिक होने वाला है वो पेरिस में होगा, तो पेरिस ओलंपिक कहा जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो विश्व की सबसे लंबी नदी जो है ना वो नील नदी है और भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी है। और अगर अमेजन की बात करें तो विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी और विश्व की सबसे चौड़ी नदी जो है ना वो अमेजन नदी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रतीक सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते जो ना मुंडकोपनिषद से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली यात्री रेलगाड़ी मुंबई से कहाँ तक चलाई गई थी? तो पहली रेलगाड़ी जो है ना वो मुंबई से थाने के बीच चलाई गई थी, जो 34 किलोमीटर की दूरी तय की थी। और अठारह सौ तिरपन में ये गाड़ी चलाई गई थी लॉर्ड डलहौजी के समय में। लॉर्ड डलहौजी के समय में ये गाड़ी चलाई गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल है, 1944 में अंग्रेजों ने पूर्वोत्तर में आ, कौन सी जगह पर आज़ाद हिंद फौज को हराया था? अंग्रेज ने आज़ाद हिंद फौज को कोहिमा में हराया था। ये आज़ाद हिंद फौज का गठन रास बिहारी बोस किए थे, रास बिहारी बोस, और अफगानिस्तान में इसका, अफगानिस्तान में इसका गठन किए थे। अफगानिस्तान राइटिंग बिल्कुल ही खराब लिखा रहा है। तो आज़ाद हिंद फौज का गठन जो है, आज़ाद हिंद फौज का गठन रास बिहारी बोस किए थे और कहाँ पर? अफगानिस्तान में। वही आज़ाद हिंद सरकार की बात करें ना तो आज़ाद हिंद सरकार का गठन सुभाष चंद्र बोस किए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता दिवस पर भारत के प्रधानमंत्री का भाषण कहाँ होता है? स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर हमारे भारत के जो प्रधानमंत्री होते हैं वो लाल किला पर अपना भाषण देते हैं। चलिए नेक्स्ट सवाल है, पंकज आडवाणी का संबंध किस खेल से है? तो पंकज आडवाणी का संबंध बिलियर्ड्स से है या फिर उसी को बिलियर्ड्स को ही स्कूनर कहा जाता है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। भारत का स्वाधीनता का प्रथम संग्राम कब शुरू हुआ है? तो भारत की स्वाधीनता का प्रथम संग्राम अठारह सौ सत्तावन में शुरू हुआ था और मेरठ से मेरठ से इसकी शुरुआत हुई थी। और स्वतंत्रता के प्रथम संग्राम का तत्कालिक कारण क्या था? तो चर्बी वाले कारतूस का होना इसका तत्कालिक कारण था। और इसकी शुरुआत <clears throat> मेरठ से हुई थी 10 मई से। याद रखना अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत 10 मई से हुई थी। और इस क्रांति का जो प्रतीक था ना वो कमल और चपाती था, या फिर कमल और रोटी कह सकते हैं, रोटी या फिर चपाती था। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस जानवर की वजह से जाना जाता है? तो काजीरंगा जो है ना ये असम में पड़ता है और एक सींग वाले गेंडा के लिए ये प्रसिद्ध है। तो असम में और एक सींग वाले गेंडा के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे बड़ी शुद्ध पानी की झील, मतलब मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो मीठे पानी की सबसे बड़ी झील बुलर झील है जो जम्मू कश्मीर में पड़ता है। ये जो गोविंद सागर झील है, गोविंद सागर झील भारत में सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है, गोविंद सागर झील है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम, स्वतंत्र भारत में राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थे? तो भारत में प्रथम महिला मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश की हुई थी सुचेता कृपलानी। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। और पहले राज्यपाल की भी बात किया जाए ना तो पहले राज्यपाल भी उत्तर प्रदेश की थी, उत्तर प्रदेश में बनी थी महिला राज्यपाल, और वो कौन थी? तो सरोजनी नायडू थी। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। मेघदूत के रचयिता कौन है? तो मेघदूत के रचयिता कालिदास है। अगर कुमार संभवम पूछा जाए तो वो भी कालिदास ही है। मालविकाग्निमित्र के भी रचयिता कालिदास ही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रतीक में कितने शेर हैं? जो अशोक स्तंभ से लिया गया है, राष्ट्रीय प्रतीक में कुल चार शेर हैं। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल है, टेलीफोन के माइक्रोफोन का मध्यपट किसका बना होता है? टेलीफोन के माइक्रोफोन का मध्यपट किसका बना होता है? तो ये जो टेलीफोन के माइक्रोफोन माइक्रोफोन का मध्यपट होता है वो माइका का बना हुआ होता है। अगला सवाल है कि ओ रुधिर वर्ग वाले व्यक्ति में होता है।
जो ओ ब्लड ग्रुप होता है उसमें कोई एंटीजन नहीं होता है, जिसकी वजह से ये सभी को रक्त दे सकता है, ए बी, ए बी और साथ ही साथ ओ को भी ये रक्त दे सकता है। इसीलिए इसको जो है ना सर्वदाता, सर्वदाता कहा जाता है। जबकि ए बी सभी से रक्त ले सकता है, इसलिए इसको सर्व, सर्वग्राही कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन, निम्न में से तेजाब कौन सा है, अम्ल कौन सा है? तो N A C L, N A O H, H C L. H C L क्या होता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। ये जो हमारे पाचक रस में पाया जाता है, शरीर में पाचक रस में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सवाल है बाल, नाखून और पंजा, हमारे जो बाल, नाखून और पंजा होते हैं वो किसके बने होते हैं? तो ये प्रोटीन के बने होते हैं, काइटिन नामक, काइटिन नामक प्रोटीन के बने होते हैं बाल, नाखून और पंजा। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? कोशिका सिद्धांत की प्रतिपादन सबसे पहले तो कोशिका की खोज जो है ना वो रॉबर्ट हुक किए थे। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक किए थे। और कोशिका सिद्धांत की बात करें तो कोशिका सिद्धांत जो है ना स्लाइडेन और स्वान दिए थे। स्लाइडेन और स्लाइडेन और स्वान दिए थे कोशिका का सिद्धांत, जो कि इस ऑप्शन में है नहीं। इसका सही उत्तर जो है ना कोशिका का सिद्धांत स्लाइडेन और स्वान दिए थे और कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक किए थे। मतलब सबसे पहले कोशिका को रॉबर्ट हुक देखे थे, एक पेड़ की छाल में देखे थे, पेड़ के कॉक में देखे थे। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक रंग कौन सा है? तो प्राथमिक रंग लाल, हरा और नीला को प्राथमिक रंग कहा जाता है और तीनों रंग को मिलाने पर जो है ना ये सफ़ेद रंग प्राप्त होता है। इसे सूर्य के सूर्य, सूर्य में टोटल सात रंग होते हैं, सातों रंगों को मिलाने पर भी सफ़ेद ही बनता है। इसमें लाल, हरा, नीला को प्राथमिक रंग कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश का वह गुण जिससे एक व्यक्ति आईने में अपना प्रतिबिंब देख सकता है उसे क्या कहते हैं? जब कोई आदमी अपना प्रतिबिंब देखता है तो प्रकाश जो है उस प्रतिबिंब को रिफ्लेक्ट करता है। रिफ्लेक्ट तो हमारा option number reflection, C number option हो जाएगा। रिफ्लेक्शन की वजह से ही आईने में हमारा प्रतिबिंब बनता है। <coughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, चलिए अगला सवाल हमारा है एटीपी। एटीपी है, पहले तो एटीपी जो है ना, एटीपी, एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है जो हमसे पूछा गया है। एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसका फुल फॉर्म होता है। अभी एटीपी क्या होता है ना, ये हमारे शरीर में ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से बनता है, जिसको ऊर्जा का भार, ऊर्जा का भंडार भी कहा जाता है या ऊर्जा का घर भी कहा जाता है, ऊर्जा का भंडार कहा जाता है। एटीपी को ऊर्जा का भंडार कहा जाता है, जिस आवश्यकता अनुसार ये विघटित होते रहता है और शरीर को प्रदान होते रहता है। तो एटीपी का फुल फॉर्म है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, और ये बनता कैसे है, तो ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से, ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से एटीपी हमारे शरीर में बनता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑल्फैक्टो रिसेप्टर्स किससे संबंधित है? तो ऑल्फैक्टो रिसेप्टर्स जो है ना सूंघने की शक्ति से संबंधित है। ऑल्फैक्टो रिसेप्टर्स सूंघने की शक्ति से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक लिट, जब लिटमस पेपर पर एसिड की एक बूंद डाला जाता है तो क्या होता है? जब एसिड पर, जब लिटमस पेपर पर एसिड अम्ल डाला जाता है ना, अम्ल डाला जाता है तो क्या होता है, नीला लिटमस पेपर जो होता है, नीले रंग के लिटमस पेपर जो होता है वो लाल रंग में बदल जाता है। तो नीला लिटमस पत्र बदल जाएगा लाल में, ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूकोज क्या है? तो ग्लूकोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू का मुख्य घटक क्या है? तो तंबाकू में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तो निकोटीन पाया जाता है, इससे कैंसर की बीमारी होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु के केंद्रक में क्या होते हैं? तो पर, कोई एक परमाणु इसके केंद्र में क्या होते हैं? तो परमाणु के केंद्र में जो है ना प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, और यही दोनों मिलकर जो है द्रव्यमान संख्या बनाता है। और इलेक्ट्रॉन क्या होता है? तो बाहर चारों तरफ ये चक्कर लगा रहते हैं, चला, लगाते रहते हैं इलेक्ट्रॉन। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और इस, इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? तो केंद्रक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बडिंग इनमें अवशोषित करती है। बडिंग किसको अवशोषित करता है? तो बडिंग ईस्ट को अवशोषित करता है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड किसे कहा जाता है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड शुष्क बर्फ को, शुष्क बर्फ को ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कहा जाता है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल है, मनुष्य के शरीर में पानी की मात्रा कितना है? तो मनुष्य के शरीर में पानी की मात्रा पैंसठ प्रतिशत से अस्सी प्रतिशत होता है। तो ऑप्शन नंबर हम लोग डी कर लेंगे, पैंसठ प्रतिशत। आगे की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाजर में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो गाजर और जितने भी रसदार फल होंगे, पीले रसदार फल होंगे, उसमें विटामिन ए पाया जाता है। और विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी, रतौंधी नाम की बीमारी होती है, जिसमें रात में नहीं दिखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति का इकाई क्या है? शक्ति का मात्रक क्या है? तो शक्ति का मात्रक वॉट है, साथ ही साथ जूल प्रति सेकेंड है। जूल प्रति सेकेंड और वॉट दोनों शक्ति का मात्रक है। अगला सवाल है, एक विस्तृत दृष्टिकोण के क्रम में मोटर कार के दर्पण में का प्रारूप है, मतलब एक बड़ा सा क्षेत्र दिखाने के लिए, विस्तृत दृष्टिकोण दिखाने के लिए मोटर गाड़ी में साइड मिरर में आ, किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो बाइक के या फिर किसी भी गाड़ी के साइड मिरर में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। ये क्या करता है ना, वस्तु के आकार को छोटा कर लेता है और ज़्यादा दूर तक की चीज़ों को कवर करके उसमें चीज़ों को दिखाता है, इसीलिए साइड मिरर में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। अगर अवतल दर्पण की बात करें तो हजामत में अवतल दर्पण का प्रयोग, हजामत में इसका प्रयोग किया जाता है और डॉक्टर कभी इसका प्रयोग किया जाता है क्योंकि वो वस्तु को बड़ा करके, चीज़ों को बड़ा करके दिखाता है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल किसका मिश्रण है? तो पीतल तांबा और जस्ता का मिश्रण है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है इक्कीस सौ सतासी पर, इक्कीस सौ सतासी पर पावर तीन बटे सात है, इसका मान क्या होगा? तो सबसे पहले क्या करते हैं ना, ये जो इक्कीस सतासी है, इक्कीस सतासी को हम लोग फैक्टराइज कर लेते हैं। क्या मिलेगा? तीन से लगाते हैं, तीन सते इक्कीस, तीन दूना छः और ये नौ बार में सात सौ उनतीस। फिर तीन से लगा देते हैं, तीन दूना छः और तीन चौके बारह, तीन सौ तैंतालीस, और फिर तीन से लगा लेते हैं तो इक्यासी, फिर तीन से लगा लेते हैं तो मिल जाएगा सत्ताईस तिया इक्यासी, फिर तीन से लगाते हैं तो क्या मिल जाएगा नौ तिया सत्ताईस, फिर तीन से लग जाएगा तीन बार में। कितने बार तीन आया? तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, तीन जो है ना वो सात बार आया, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं तीन पर पावर सात, और पहले से पावर क्या है तो तीन बटे सात है, तीन सात से सात खत्म हो गया, क्या मिला हमें तीन पर पावर तीन, तीन पर पावर तीन का मतलब क्या है तीन गुना तीन गुना तीन, क्या हो जाएगा तीन गुना तीन गुना तीन हो जाता है सत्ताईस, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल है 100 मीटर चलने के लिए अनुपमा को 25 कदम लेना पड़ता है, तो 315 कदम में कितना मीटर, कितना मीटर लिखा है, कितना मीटर चलेगी। सिंपल सी बातें हैं, 100 मीटर चलने के लिए इसको 125 कदम लेना पड़ रहा है, तो हमसे पूछा है 315 कदम में, यहाँ कदम है ना 125 कदम है, तो हमसे पूछा गया 315 कदम में, कदम के नीचे ही रख लेते हैं, 315 कदम में कितना मीटर चलेगा, तो कह देते हैं वॉट मीटर चलेगा। सॉल्व कर लेते हैं, सिर्फ कोना कोना ध्यान रखना है कि काटना नहीं है, गुना करना है। पच्चीस चौके सौ और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, फिर पाँच से इसको काट लेते हैं, छः पच्चीस तीस और पाँच तिया पंद्रह। अब कोना कोना इधर तरफ अब गुना, इधर तो कुछ बचा ही नहीं है, इधर तरफ कुछ नहीं बचा, इधर गुना कर लेते हैं तिरसठ और चार को, चार एकम चार, छः चौके चौबीस, एक पच्चीस, दो सौ चौवन मीटर चलेगा। सॉरी चार तिया बारह का दो बाकी एक, दो सौ बावन मीटर चलेगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट सवाल है, चालीस लड़कों की एक कक्षा की औसत आयु सोलह दशमलव नौ पाँच वर्ष है। एक नए लड़के के प्रवेश लेने के कारण यह औसत सत्रह वर्ष हो जाता है, तो नए लड़के की आयु क्या है? सिंपल सी बातें हैं, जब चालीस लड़का है तो इसका औसत आयु क्या है, तो सोलह दशमलव नौ पाँच। चालीसों का योग निकाल लेते हैं। योग निकालने के लिए क्या करना पड़ता है, संख्या और औसत को गुना करना होता है। तो हम लोग ये चालीस और गुना सोलह दशमलव नौ पाँच को कर लेते हैं। तो दशमलव हटाएंगे, नीचे दो शून्य आ गया, एक से एक जीरो खत्म हो गया, चार से ये दो बार में और दो से ये दो से दो बार में, दो से पाँच बार में, फिर पाँच से इसको काट लेते हैं, पाँच तिया पंद्रह, फिर पाँच तिया पंद्रह और ये कट जाएगा नौ पचे पैंतालीस, बच क्या गया तीन सौ उनचालीस और दो को गुना कर लेते हैं, नौ दूना अट्ठारह का आठ बाकी एक, तीन दूना छः एक सात और तीन दूना छः छः सौ अड़सठ। मतलब चालीस लड़के के आयु को अगर जोड़ देना तो छः सौ अठहत्तर होता है। अब क्या हुआ कि एक लड़का और आ गया, चालीस था, एक लड़का और आ गया, अब हो गया इकतालीस। अब औसत क्या हो गया तो सत्रह, फिर योग निकाल लेते हैं, इकतालीस गुना सत्रह कर लेते हैं, सत्रह एकम सत्रह का सात, सत्रह का सात बाकी एक, सत्रह चौके अड़सठ और एक हो गया उनहत्तर। जब इकतालीस लड़का है तो योग है छः सौ संतानवे, जब चालीस लड़का है तो योग है छः सौ अठहत्तर। जब इस दोनों को माइनस कर लेते हैं तो एक जो नया लड़का है उसका आयु मिल जाएगा, माइनस कर लिया क्या आ गया उन्नीस वर्ष, तो जो लड़का है उसका आयु क्या है उन्नीस वर्ष है। चलिए आगे का सवाल है, छप्पन पर पावर छः और सोलह पर पावर छः का इकाई अंक क्या होगा? तो जब भी इकाई अंक पर छः हो ना तो पावर में कुछ भी होता है इकाई अंक छः ही होता है। तो छप्पन पे पावर छः का इकाई अंक छः और सोलह है तो सोलह पे पावर कुछ भी हो इकाई अंक पे क्या होगा छः, छः और छः कितना हो जाएगा बारह, बारह का इकाई अंक क्या है दो, ऑप्शन नंबर डी इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, गुणनखंड करना है, पाँच एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस चार का गुणनखंड करें। अब क्या है ना, इसको बिना तोड़े बाय ऑप्शन भी हम लोग काम कर सकते हैं। कैसे, तो हमें सिर्फ ये पहले वाले को देखना है साइन सहित और ये लास्ट वाले को देखना है साइन सहित, यही से हमारा उत्तर आ जाएगा। अगर हम देखें पाँच एक्स स्क्वायर ना प्लस पाँच एक्स स्क्वायर, यहाँ पर एक्स है और यहाँ माइनस पाँच एक्स है, तो एक्स को माइनस पाँच एक्स से गुना करेंगे तो माइनस पाँच एक्स स्क्वायर हो जाएगा, जो कि माइनस पाँच एक्स स्क्वायर तो यहाँ पर है नहीं, तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं। इस वाले में आते हैं, इस वाले में एक्स है और पाँच एक्स है, तो एक्स को पाँच एक्स से गुना करते हैं, पाँच एक्स तो मिल रहा है, लेकिन लास्ट वाले को देखें ना संख्या प्लस एक और माइनस चार को गुना करते हैं, प्लस एक और माइनस चार को गुना करेंगे तो माइनस चार मिलेगा ना, जबकि यहाँ पर क्या है प्लस चार है, तो ये भी नहीं होगा। सेम इसी तरीके से इसमें तो कुछ छूट गया, वैसे भी ये तो होगा नहीं, और इसको गुना करके देख लेंगे, टू एक्स को एक्स से गुना करेंगे टू एक्स स्क्वायर मिलेगा, ये तो होगा नहीं। इसमें आते हैं, एक्स को पाँच एक्स से गुना करते हैं, पाँच एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और माइनस दो को माइनस दो से गुना करेंगे प्लस चार हो जाएगा, मतलब फिक्स है कि यही हमारा आंसर होगा। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल है, एक्स क्यूब माइनस सत्ताईस का गुणनखंड, तो एक्स क्यूब है और सत्ताईस को हम लोग तीन का क्यूब लिख सकते हैं। तो क्या बन रहा है, A cube minus B cube बन रहा है। तो हमें A cube minus B cube का फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा, A minus B into A square plus B square और प्लस ए बी, इसका फॉर्मूला होता है। तो ए के जगह हम लोग एक्स यूज़ कर लेते हैं और बी के जगह पर तीन यूज़ कर लेते हैं, तो एक्स माइनस तीन इंटू ए स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर, फिर बी स्क्वायर तीन का स्क्वायर नौ और प्लस ए बी तीन गुना तीन एक्स। अब ये देख लेते हैं किस ऑप्शन में है, तो एक्स माइनस तीन इसी दोनों ऑप्शन में है और तीनों प्लस, ये यहाँ पर दोनों प्लस में है और यहाँ दोनों प्लस में, यही हमारा उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, एक संगीत विद्यालय में कुल छात्रों का सत्तर प्रतिशत लड़के हैं, यदि लड़कियों की संख्या दो सौ पचपन है तो लड़कों की संख्या कितनी है। क्या है ना, यहाँ पर संख्या दो सौ पचपन किसका दिया है, लड़कियों का, और सत्तर प्रतिशत क्या है, लड़के हैं। अगर सत्तर प्रतिशत लड़के हैं, टोटल सौ प्रतिशत होते हैं, जिसमें सत्तर प्रतिशत लड़के हैं तो बाकी बचे तीस प्रतिशत कौन होंगे, लड़कियां होंगे। और लड़कियों की संख्या कितनी दे रखा है, दो सौ पचपन। और हमसे पूछा क्या है, लड़कों की संख्या, और लड़कों की संख्या कितना था, सत्तर प्रतिशत, इसलिए हम लोग सत्तर प्रतिशत बराबर वॉट निकाल लेंगे। अगर कुल पूछता तो यहाँ एक सौ प्रतिशत निकालते हैं। एक जीरो से एक जीरो खत्म हो गया, कोना कोना गुना करना है, सिर्फ ये ध्यान में रखना है। आठ तिया चौबीस और, और कर दिया पचासी बार में, कोना कोना गुना कर लेते हैं, पचासी गुना सात, सात पचे पैंतीस का पाँच, बाकी तीन, आठ सत्ते छप्पन और छप्पन तीन हो जाएगा उनसठ, पाँच सौ पंचानवे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल है, एक व्यक्ति ने एक रेडियो दो सौ पचास रुपये में खरीदा, उसने पंचानवे रुपये नगद और शेष राशि पंद्रह दशमलव पाँच रुपये प्रत्येक किस्त की दर से किस्तों में भुगतान किया, तो किस्तों की संख्या क्या है। सिंपल सी बात है, दो सौ पचास रुपये में खरीदा, जिसमें से नगद ये पंचानवे रुपये दे दिया, तो बाकी बचा कितना देने के लिए, तो बाकी इसको बचा एक सौ पचपन रुपये देने के लिए बचा हुआ है। अब इस एक सौ पचपन को किस्त में देगा, कितना प्रत्येक किस्त कितना है, तो प्रत्येक किस्त है पंद्रह दशमलव पाँच। अगर हम ये कहें दस रुपये देना है और पाँच रुपये प्रत्येक किस्त में देना है तो कितना बार देना पड़ेगा, तो पाँच रुपये प्रति किस्त देना है तो पाँच से भाग लगा देते हैं, तो टोटल रुपये इसको बचा हुआ रुपये देना है एक सौ पचपन और हर एक किस्त से भाग लगा देते हैं, पंद्रह दशमलव पाँच से भाग लगाते हैं, इसका दशमलव हटेगा, यहाँ नीचे दस आएगा लेकिन इस दस को भेज देते हैं ऊपर, तो एक सौ पचपन से एक सौ पचपन खत्म हो गया, बचा क्या दस, दस किस्तों में पैसे को जमा करेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो संख्याओं के व्युत्क्रम का योग सात बटे चौबीस है, यदि पहली संख्या छः है तो दूसरी संख्या क्या होगा। कोई दो संख्या मानते हैं कि एक्स और वाई अगर है तो इसका व्युत्क्रम क्या होगा, एक बटे एक्स होगा, और इसका व्युत्क्रम क्या होगा, एक बटे वाई होगा। इस दोनों का योग बोल रहा है ना, योग है सात बटे चौबीस, और जिसमें से एक संख्या बोल दिया छः। अगर मान लेते हैं कि एक संख्या एक्स अगर छः है तो हमसे वाई पूछा है, दूसरा संख्या पूछा है कि क्या होगा, सात बटे चौबीस। अभी एक बटे छः को इधर भेज देते हैं, प्लस है तो इधर आके माइनस हो जाएगा एक बटे छः। अगर इसको सॉल्व करें, चौबीस और छः का एलसीएम हो जाएगा चौबीस, चौबीस से चौबीस खत्म तो बचा सिर्फ सात, माइनस चौबीस से चौबीस में छः से भाग लगाते चार बार में, चार को एक से गुना करेंगे चार, तो क्या मिल जाएगा तीन बटे आठ, सॉरी तीन बटे चौबीस, तीन बटे नीचे आ गया चौबीस, तीन से चौबीस कट जाएगा, तीन से चौबीस आठ बार में क्या मिला एक बटे आठ। तो एक बटे आठ है ना, तो y का मान क्या हो जाएगा, y का मान हो जाएगा आठ, तो y का वैल्यू हो गया आठ, ऑप्शन नंबर बी। एक बटे आठ तो ये पूरा का वैल्यू आया ना, ये एक बटे आठ है, जबकि हम लोग संख्या तो संख्या तो हम लोग y ही माने थे ना, तो क्या होगा आठ हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सवाल है, घास के एक मैदान में घोड़ा 28 मीटर लंबी रस्सी से बंधा हुआ है, तो कितने मीटर घास को चढ़ सकता है, घास कितना घास चढ़ सकता है। ये कह रहे हैं कि एक ये ऐसा नहीं, कोई भी अगर एक काम करते हैं, यहाँ मान लेते हैं कि एक घोड़ा इतना मीटर 28 मीटर लंबी रस्सी से बंधा हुआ है, यहाँ इसका खूंटा है। अब ये चढ़ेगा तो ऐसे गोल गोल ही चढ़ेगा, ऐसे गोल गोल चलेगा, तो जो रास्ते की जो सॉरी जो ल, रा, रस्सी सॉरी रस्सी की जो लंबाई होती है वो क्या बन जाती है, त्रिज्या। 28 क्या हो जाएगा, तो इसका त्रिज्या हो जाएगा। और कितने घास को चढ़ सकता है, ये पूरे बात कर रहा है, ये पूरे भाग की बात कर रहा है, तो हम लोग निकाल देते हैं क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, तो बाईस बटे सात गुना आर के जगह पे अट्ठाईस और गुना यूज़ कर लेते हैं अट्ठाईस, सात से कट जाएगा ये चार बार में, तो हम लोग इसको गुना कर लेते हैं, बाईस चौके अट्ठासी, अट्ठासी और ये साथ ही साथ अट्ठाईस को गुना कर लेते हैं, तो क्या मिल जाएगा अट्ठी अट्ठी चौंसठ का चार, सॉरी अट्ठी अट्ठी चौंसठ का चार बाकी हो गया छः। अब इसको गुना ये क्रॉस में कर लेते हैं, अट्ठी अट्ठी चौंसठ और आठ दूना सोलह, चौंसठ सोलह अस्सी, अस्सी और बकाया था छः, अस्सी और छः छियासी का छः बाकी हो गया आठ, और आठ दूना सोलह, सोलह आठ कितना होता है चौबीस, तो क्या हो जाएगा चौबीस चौंसठ, चौबीस चौंसठ, चौबीस चौंसठ का है तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल है छियालीस नंबर, एक चुनाव में अ ब स ने कुल मिलाकर दो हज़ार मत प्राप्त किया। मतलब इसको ऐसे कह सकते हैं, इसमें अ, ब और स ने मिलाकर दो हज़ार मत प्राप्त किया। तो ये अ और ब और सौ मिलकर जो है ना ये टोटल दो हज़ार मत प्राप्त किया, जिसमें से कह रहा है अ और सौ ने पंद्रह सौ मत प्राप्त किया। ये अ और सौ मिलकर पंद्रह सौ मत प्राप्त किया, टोटल दो हज़ार है, जिसमें से और सौ मिलकर पंद्रह सौ मत प्राप्त किया, तो बाकी बचा पाँच सौ मत, वो पाँच सौ मत कौन प्राप्त किया होगा? तो हम कहेंगे वो पाँच सौ मत ब प्राप्त किया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है ब और स ने आठ सौ मत प्राप्त किया, मतलब ये ब और स ने आठ सौ मत प्राप्त किया, जिसमें से ब ने कितना मत प्राप्त किया है? पाँच सौ। इस आठ सौ में से पाँच सौ तो ब ही प्राप्त किया है, तो बाकी बचा तीन सौ कौन प्राप्त किया होगा? स प्राप्त किया होगा, वही हमसे पूछा जा रहा है। तो प्राप्त तो प्राप्त मतों की संख्या तो स द्वारा, तो यहाँ कर लेते हैं, तो स द्वारा प्राप्त मतों की संख्या कितनी है? तीन सौ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल है कि इसका वर्गमूल निकालना है, तो अब इसका वर्गमूल कैसे निकालेंगे? तो वर्गमूल निकालने के लिए ये फिलहाल इतना बड़ा है तो भाग विधि से ही निकालना पड़ेगा। पंद्रह पचासी जीरो आठ एक है। चलिए देखते हैं, निकालते हैं। पहले तो इधर से दो दो का जोड़ा लगा लेते हैं, अंतिम में एक बच गया, कोई फर्क नहीं पड़ता है, एक है ना, तो एक बार में लगा देते हैं। एक तीनों जगह एक रखना पड़ता है, यहाँ पर एक और एक दो जोड़ कर रखना होगा और एक से एक माइनस हो गया, खत्म। पूरा का पूरा एक जोड़ा अंठावन उतारना पड़ेगा। अगर यहाँ तीन रखते हैं तो तीन से गुना करेंगे तेईस तिया उनहत्तर, दो रखना पड़ेगा। यहाँ दो, यहाँ दो और यहाँ भी दो रखना पड़ेगा। इस दोनों को जोड़ कर नीचे और गुना करके बाईस दूना चौवालीस यहाँ रखना होता है। आठ में से चार गया चार, पाँच में से चार गया एक, फिर पूरा का पूरा का पूरा एक जोड़ा उतारना होगा। चलिए अब लगा देते हैं कितने बार में, छः बार में नहीं पाँच बार में लगाते हैं। पाँच यहाँ तो पाँच यहाँ और पाँच यहाँ रखना पड़ेगा। तो दोनों को गुना करके पच्चीस पच्चीस का पाँच बाकी दो, पाँचों के बीस दो बाईस का दो बाकी दो, पाँच दूना दस दो बारह, इस दोनों को जोड़ करके दो सौ पचास यहाँ पर और दस में से पाँच गया पाँच, चार में से दो गया दो और यहाँ पर दो सौ पच्चीस, फिर आ जाएगा एक। अब इसको लगा दे कितने बार में, नौ बार में, नौ बार में आ जाएगा ये नौ नौ इक्यासी, आठ नौ पच्चीस पैंतालीस का पाँच बाकी चार, नौ नौ अट्ठारह चार बाईस, नौ यहाँ तो नौ, यहाँ भी ये पूरा कट गया ना, कितना आ गया बारह सौ उनसठ, तो सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब सवाल है एक गोलाकार मैदान की त्रिज्या 105 मीटर है, भीतर चारों ओर गोल रास्ता है जिसका क्षेत्रफल चौवालीस छियासठ वर्ग मीटर है, तो रास्ते की चौड़ाई क्या है? मतलब ये है ना कि एक ये गोलाकार बर, गोलाकार मैदान है, इसके अंदर एक इसके अंदर एक रास्ता बनाया गया है, तो इस रास्ते का क्षेत्रफल हमसे रास्ते की चौड़ाई हमसे इसके रास्ते की चौड़ाई दे रख पूछ रहा है, और इस रास्ते का क्षेत्रफल जो है ना, ये क्षेत्रफल पूरा क्षेत्रफल चौवालीस छियासठ वर्ग मीटर है। एक तरीके से ये वलय हो गया। तो वलय का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई बड़ी आर स्क्वायर माइनस छोटी आर स्क्वायर है, और यही आर माइनस आर को, ये बड़ी आर में से छोटी आर माइनस कर देते हैं तो यही रास्ते की चौड़ाई होती है। चलिए तो और ये हमें कितना दे रखा है, चौवालीस छियासठ दे रखा है। इसको सॉल्व करते हैं, पाई की जगह हम लोग रख लेते हैं बाईस बटे सात, बड़ी आर एक सौ पाँच रख लेते हैं, एक सौ पाँच का स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर बराबर में चौवालीस छियासठ, बाईस से चौवालीस छियासठ को काट लेते हैं, बाईस दूना चौवालीस और बाईस तिया छः छियासठ, दो सौ तीन और सात को गुना करते हैं, बचेगा इधर क्या, एक सौ पाँच का स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर बराबर दो सौ तीन और सात को गुना कर लेते हैं, सत्या इक्कीस का एक बाकी हो गया दो और सात दूना चौदह, चौदह सौ इक्कीस। अब थोड़ा सा काम और है, एक सौ पाँच का स्क्वायर करते हैं और उसमें से चौदह सौ इक्कीस माइनस कर लेंगे। तो एक सौ पाँच का स्क्वायर कैसे करेंगे, ये एक सौ पाँच और एक सौ पाँच को गुना करना है, एक सौ पाँच सौ से पाँच ज़्यादा है और ये एक सौ पाँच पाँच से सौ से पाँच ज़्यादा है, तो इस दोनों को गुना करते हैं पच्चीस पच्चीस इस तरीके से या इस कोने कोने में गुना कर जोड़ लेते हैं। एक सौ पाँच और प्लस पाँच कितना हो जाएगा, एक सौ दस, तो गुना करके आ गया एक सौ दस पच्चीस माइनस आर स्क्वायर बराबर चौदह सौ इक्कीस। अब चौदह सौ इक्कीस को इधर लेके आ जाएंगे, माइनस हो जाएगा, तो इसमें चौदह सौ इक्कीस माइनस कर लेते हैं। सारा चीज़ कैलकुलेशन करके दिखा देते हैं, ऐसा ना हो कि गुना करके रख लें और आप परेशानी में पड़ जाएं। तो आप भी गुना करने के लिए या फिर जिस तरीके से काम करते हो सीख सकते हैं। दस में से चार गया छः और यहाँ पर छियानवे जीरो चार बचा क्या, आर स्क्वायर बराबर छियानवे जीरो चार। स्क्वायर को इधर भेजेंगे रूट बन जाएगा, तो छियानवे सौ चार का रूट हम लोग अभी तो इधर पहले ही रूट निकाल कर देखे थे, तो रूट इसका क्या हो जाएगा, तो रूट हो जाएगा इसका अंठानवे, ठीक है। तो अंठानवे छोटी आर क्या मिल गया, अंठानवे। रास्ते की चौड़ाई क्या होता है, बड़ी आर में से छोटी आर को माइनस कर लेते हैं, तो बड़ी आर था एक सौ पाँच और छोटी आर है अंठानवे, दोनों को माइनस कर लिए सात, तो रास्ते की चौड़ाई क्या हो जाएगी, सात मीटर हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गोलाकार मैदान के चारों ओर तार लगवाने का खर्च कितना पड़ेगा यदि कांटेदार तार पचास पैसे प्रति मीटर है, यदि मैदान का क्षेत्रफल तेरह छियासी दो जीरो वर्ग मीटर है। भाई ये सब क्या दे रखा है, क्या है ना कि एक गोलाकार मैदान है जिसका क्षेत्रफल दे रखा है। भाई क्षेत्रफल दे रखा है तो फॉर्मूला भी क्षेत्रफल का लगा देते हैं। क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, पाई की जगह बाईस बटे सात आर स्क्वायर और बराबर में रख लेते हैं एक तीन आठ छः जीरो जीरो। अब अगर इसको सॉल्व करें, बाईस से इसको सॉल्व करते हैं, काटते हैं, तो बाईस छक्के एक सौ बत्तीस बच जाएगा छियासठ, बाईस तिया छियासठ और डबल जीरो। अब क्या होगा, कोना कोना अगर गुना करेंगे तो तिरसठ सौ और सात गुना हो जाएगा, तो तिरसठ सौ को हम लोग लिख सकते हैं नौ सत्ते तिरसठ और एक सौ को लिख सकते हैं दस गुना दस और गुना है सात। अब ऐसा क्यों किए, क्योंकि यहाँ तो आर स्क्वायर बराबर आएगा ना, स्क्वायर इधर आएगा तो रूट बन जाएगा। अब एक काम करते हैं, नौ का रूट हो गया तीन, दो बार सात में से एक बार सात निकल गया, दो बार दस में से एक बार दस निकल गया, तो क्या मिल जाएगा सत्य इक्कीस, दो इक्कीस गुना दस, दो सौ दस, दो सौ दस मीटर मिल गया उस वृत्त की त्रिज्या। अब हमसे बोला कि पचास पैसे प्रति मीटर, तो प्रति मीटर है ना, प्रति मीटर, प्रति मीटर स्क्वायर होता है तो क्षेत्रफल के पे काम होता है, प्रति मीटर है तो परिमाप पे काम होता है। सबसे पहले हमें परिमाप निकालना होगा। तो वृत्त का परिमाप क्या होता है, two pi R, two pi की जगह बाईस बटे सात और आर की जगह रख लेते हैं दो सौ दस, और इसी में गुना कर लेते हैं खर्च क्या रहा है पचास पैसे, पचास पैसे का मतलब एक बटे दो रुपये, आधा रुपये होता है, एक बटे दो से गुना कर लेते हैं, यही हमारा टोटल खर्च हो जाएगा। तो सात से कट गया तीस बार में, दो से दो खत्म हो गया, बाईस गुना तीस क्या हो जाएगा, बाईस तिया छियासठ, छः सौ साठ रुपये हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल है, एक ट्रेन 75 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है तो 45 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी। तो हम लोग जानते हैं दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर चाल गुने समय। तो चाल कितना दे रखा है 75 किलोमीटर प्रति घंटा है और समय हमारा मिनट में, तो भाई यहाँ 75 किलोमीटर प्रति घंटा है ना, तो समय भी रहेगा किसमें, घंटा में। घंटा में बदलने के लिए क्या करते हैं, मिनट को घंटा में बदलने के लिए 60 से गुण भाग दे देते हैं। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो <clears throat> पंद्रह पच्चे पचहत्तर और पंद्रह चौके साठ, अब तो ये कटेगा नहीं, तो क्या हो जाएगा पैंतालीस पच्चे दो सौ पच्चीस और बटे चार, दो सौ पच्चीस में चार से भाग लगा लेते हैं, चार पच्चे बीस, छः चौके चौबीस, छप्पन दशमलव दो पाँच किलोमीटर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा पचास क्वेश्चन सॉल्व होता है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अ, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।